क्या हमारा भविष्य पहले से ही तय है या हम इसे बदलने की काबिलियत रखते हैं? इस वीडियो में हम ये समझेंगे योगानंद जी और उनके गुरु श्री युक्तेश्वर जी हमें ASTROLOGY यानी कि ज्योतिष विद्या के बारे में क्या बताते हैं और इसे बदलने के कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स क्या है। तो श्री युक्तेश्वर जी बताते हैं ASTROLOGY यानी कि ज्योतिष विद्या में यह स्टडी किया जाता है कि ग्रहों के प्रभाव के अंतर्गत मनुष्य की क्या प्रतिक्रिया होगी। ग्रह नक्षत्रों में कोई दया या कोप का सचेत भाव नहीं होता, वे केवल पॉजिटिव और नेगेटिव रेडिएशन भेजते हैं। ये खुद से मानवता की मदद या नुकसान नहीं करते हैं, बल्कि कारण प्रभाव संतुलन के बाहरी संचालन के लिए एक वैध चैनल प्रदान करते हैं, जिसे प्रत्येक व्यक्ति ने अतीत में गति में स्थापित किया है। एक बच्चे का जन्म उस दिन और उस समय होता है जब ग्रह नक्षत्रों की किरणों का उसके व्यक्तिगत कर्मों के साथ संपूर्ण मैथमेटिकल तालमेल बैठ जाता है। उसकी जन्म कुंडली उसके ना बदलने वाले अतीत और उस अतीत के संभावित फ्यूचर परिणामों को दर्शाता है। लेकिन जन्म कुंडली का सही अर्थ केवल एक ज्ञान से संपन्न व्यक्ति ही समझा सकते हैं और ऐसे लोग बहुत कम होते हैं। जन्म के समय आकाश में स्पष्ट रूप से प्रसारित किए गए संदेश का उद्देश्य भाग्य को अति महत्व देना नहीं है जो अतीत के अच्छे और बुरे का परिणाम है, बल्कि विश्व नियमों के इन बंधनों से छूट जाने के लिए मनुष्य की इच्छा शक्ति को जगाना है। उसने जो कुछ किया है उसे वह मिटा भी सकता है। उसके जीवन में अभी जो भी परिणाम सामने आ रहे होते हैं उनके कारणों को उकसाने वाला भी वही था। वह किसी भी सीमा को पार कर सकता है, क्योंकि पहले तो उस सीमा का सृजन उसने स्वयं अपने कर्मों से ही किया है और फिर उसके पास आध्यात्मिक संसाधन है जो किसी ग्रह नक्षत्र के दबाव में नहीं होते। ज्योतिष शास्त्र के प्रति अंधी श्रद्धा व्यक्ति को यंत्रवत बना देती है, जो अपने हर कार्य के लिए यांत्रिक मार्गदर्शन का दास बन जाता है। बुद्धिमान मनुष्य सृष्टि के बदले सृष्टा यानी कि निर्माता में अपनी निष्ठा रखकर अपने ग्रहों को यानी कि अपने अतीत को मात दे सकता है। जितना अधिक परमात्मा के साथ अपनी एकात्मा का उसे एहसास या ज्ञान होता है, उतना ही प्रकृति का उस पर प्रभाव कम होता है। आत्मा सदैव मुक्त है, वह अमर है, क्योंकि वह अजन्मा है। उस पर ग्रह नक्षत्र कभी शासन नहीं कर सकते। मनुष्य एक आत्मा है और उसके पास एक शरीर है। जब वह अपनी पहचान की समझ को सही ढंग से रखता है तो वह सभी बाध्यकारी या कंपल्सिव पैटर्न को पीछे छोड़ देता है। जब तक वह अपनी आध्यात्मिक अवस्था को याद ना रखकर अपनी साधारण अवस्था में भ्रमित रहता है, तब तक वह प्रकृति के विधि नियमों की सूक्ष्म जंजीरों में जकड़ा रहता है। गॉड is harmony, यानी कि ईश्वर स्वयं सामंजस्य है। उसके साथ जो भक्त अपना सुर मिला लेता है वह कभी भी कोई गलत काम नहीं कर सकता। उसके सारे कार्यकलाप या एक्टिविटीज अपने आप ही ज्योतिषीय नियम के अनुसार सही समय पर होंगे। प्राचीन ऋषियों ने माया में मानव के निर्वास की अवधि को कम करने के अनेक तरीके ढूंढ निकाले हैं। कर्म नियम में कुछ ऐसे भौतिक घटक हैं जिन्हें ज्ञान की उंगलियों से कुशलतापूर्वक इधर उधर करके अपने अनुकूल बनाया जा सकता है। मनुष्य के सारे दुख कष्ट किसी न किसी प्रकार से प्रकृति के नियमों का उल्लंघन करने के कारण ही पैदा होते हैं। शास्त्र कहते हैं कि मनुष्य को प्रकृति के नियमों का पालन करना चाहिए, पर साथ ही ईश्वर की सर्वशक्तिमत्ता में भी उसे अविश्वास या संदेह नहीं होना चाहिए। उसे यह कहना चाहिए, प्रभु आप में मेरा पूर्ण विश्वास है और मैं जानता हूं कि आप मेरी सहायता करेंगे, परंतु मैं भी अपनी ओर से अपनी भूलों को सुधारने का प्रयास करूंगा। विश्व में निरंतर विद्युत और चुंबकीय किरणों का संचार होता रहता है। ये किरणें मानव शरीर पर अच्छा या बुरा प्रभाव डालती है। युगों पूर्व हमारे ऋषि मुनियों ने सूक्ष्म ब्रह्मांडीय किरणों के प्रतिकूल या नेगेटिव प्रभावों का सामना करने की समस्या पर गहन चिंतन किया। तब उन्हें पता चला कि शुद्ध धातुएं एक ऐसे सूक्ष्म प्रकाश की किरणों का उत्सर्जन करती हैं जो ग्रहों के नेगेटिव प्रभावों को निष्फल करने की प्रचंड शक्ति रखती है। अब बात करते हैं भाग्य या भविष्य बदलने या बेहतर बनाने के लिए योगानंद और युक्तेश्वर जी द्वारा कहे गए कुछ पॉइंट्स क्या है। लेकिन उससे पहले अगर आप ऐसी जानकारी खुद से पढ़ना या समझना चाहते हो तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक से योगानंद जी के द्वारा लिखी गई बेस्ट बुक्स को, specially autobiography of a yogi को खरीद सकते हो, जो आपको आपके जीवन और ब्रह्मांड की अच्छी क्लैरिटी देगी और आपको सफरिंग से आज़ाद करेगी।
तो पहला पॉइंट है जो कि Paramahansa yogananda जी द्वारा कहा गया है, जितनी अधिक गहरी किसी मनुष्य की आत्मानुभूति यानी कि सेल्फ रियलाइजेशन होगी, उतना ही अधिक वह पूरे ब्रह्मांड को अपने सूक्ष्म आध्यात्मिक वाइब्रेशन से प्रभावित करता है और उतना ही कम वह स्वयं ब्रह्मांड के परिवर्तनों से प्रभावित होता है। सेकंड पॉइंट है, दिव्य ज्ञान की अग्नि में जला देने पर अतीत के कर्म बीज अंकुरित नहीं हो सकते। अगला है, ईश्वरीय संरक्षण में पूर्ण विश्वास और मनुष्य की ईश्वर प्रदत्त इच्छा शक्ति का सही उपयोग, ये दोनों ऐसे प्रचंड शक्तियां हैं कि इनके सामने ग्रह नक्षत्रों से प्रवाहित होने वाली शक्तियां ठहर नहीं सकती। अब युक्तेश्वर जी द्वारा कहे गए कुछ पॉइंट्स, उससे पहले वीडियो लाइक करें। गहरी प्रार्थना और ध्यान के बाद वह अपनी दिव्य चेतना के संपर्क में होता है। उस आंतरिक सुरक्षा से बढ़कर और कोई शक्ति नहीं है। अगला पॉइंट है, अनेक उपायों द्वारा प्रार्थना से, इच्छा शक्ति से, योग ध्यान से, संतों के परामर्श से, ज्योतिषीय कड़ों के उपयोग से अतीत की गलतियों के प्रतिकूल प्रभावों को कम या समाप्त किया जा सकता है। जानकारी सही लगी हो तो वीडियो शेयर करें और ऐसी और जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।